Hello everyone, welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही ब्यूटीफुल नेक का डिज़ाइन जो बहुत ही ज़्यादा यूनिक है, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक पट्टी ले लेनी है जिसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पे दो इंच के करीब ली है। उसे आपको इस तरीके से फोल्ड करना है एंड एक पतली सी पट्टी बना लेना है। तो ध्यान रहे आपको दो कंट्रास्ट में फैब्रिक चाहिए। तो मैं पहले इस पट्टी को, जो हमारा शर्ट का फैब्रिक होगा उसकी पट्टी बनानी है आपको, एंड जो आप कंट्रास्ट में फैब्रिक लगाएंगे उसकी भी इसी तरीके से आपको पट्टी को बना लेना है। तो यहाँ पे मैंने पट्टी को बना लिया है गाइस, देख सकते हैं इस तरीके की हमारी ये पट्टी बनेगी। उसके बाद हम अपना नेक को कट करेंगे। नेक को कट करने के लिए मैंने यहाँ पे बुकरम ली है जिसकी चौड़ाई दस इंच है एंड लंबाई मैंने यहाँ पे छः इंच के करीब ली है। उसके बाद आपको इसे फोल्ड करना है एंड ये हम बोट नेक बनाएंगे। ध्यान रहे बोट नेक में ही ये बनेगा क्योंकि हम इसमें tryangle बनाएंगे, तो इसलिए हम इसकी जो चौड़ाई है वो ज़्यादा लेंगे। चार इंच के करीब हमने इसकी चौड़ाई ली है एंड लेंथ में मैंने इसे पाँच इंच लिया है। उसके बाद आपको इसमें एक बॉक्स बना देना है एंड एक राउंड शेप दे देनी है अपने नेक की। तो यहाँ पे मैंने एक नेक को राउंड शेप दे दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक एक इंच पे मार्किंग करनी है जो हम मार्जिन लेते हैं। बिल्कुल सिंपल नेक की तरह आपको इस नेक को बनाना है, बट इसकी चौड़ाई एंड लंबाई आपको थोड़ी ज़्यादा लेनी होगी। सो यहाँ पे मैंने अपने नेक को इस तरीके से ड्रॉ कर लिया है। उसके बाद मैं इसे cutting कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने नेक को cutting कर लिया है, इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा। उसके बाद आपको इसको एक फैब्रिक पे चिपका लेना है एंड इसका जो क्वार्टर इंच कपड़ा बाहर की तरफ होगा उसे भी आपको अच्छे से चिपका लेना है। सो इसे मैं फोल्ड करूंगी एंड इसके बीच में बिल्कुल एक कट लगा दूंगी जिससे हमें सेंटर का पता चल जाए। उसके बाद आपको अपनी शर्ट के ऊपर इसे रखना है एंड इसे स्टिच कर लेना है। सबसे पहले बीच में से स्टिच करना है, उसके बाद बुकरम के बिल्कुल बराबर बराबर स्टिच करते चले जाना है आपको। तो यहाँ पे मैंने बुकरम के बिल्कुल बराबर बराबर स्टिच कर लिया है। उसके बाद क्वार्टर इंच कपड़ा छोड़ते हुए आपको इसे कट कर लेना है अपने नेक को एंड छोटे छोटे कट लगा देने हैं एंड रॉन्ग साइड पे इसे टर्न कर देना है। बिल्कुल सिंपल नेक जिस तरीके से बनता है हमारा, अब तक हमने सिर्फ इसी तरीके से बनाना है अपने नेक को। बस इसकी चौड़ाई एंड लंबाई ध्यान रखें, ज़्यादा लेनी होगी आपको। तो हमने यहाँ पे छोटे छोटे कट लगा दिए हैं। उसके बाद हम इसे रॉन्ग साइड पे टर्न कर देंगे एंड अच्छे से आपको आयरन कर लेना है या फिर आप स्टिच भी कर सकते हैं इसके ऊपर। इसके बाद आपको यहाँ पे बुकरम के बीच में से जो पीस बचा था उसे आपको न्यूज़पेपर पे रखना है एंड उसको ऊपर मार्किंग कर लेनी है। सो यहाँ पे आपको दिख ही रहा होगा किस तरीके से मैंने यहाँ पे मार्किंग करी है। इसके बाद आपने जो ये पट्टी बनाई थी तो यहाँ पे मैंने दो कलर कॉम्बिनेशन लेके पट्टी बना ली है, देख सकते हैं आप। पहले शुरू में मैंने एक पट्टी बनानी बता दी थी आपको। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, चार चार इंच के पीसेस को कट कर लेना है। तो इन दोनों ही पट्टियों में से मैं चार चार इंच के पीसेस को कट कर लूँगी।
तो काफ़ी सारे पीसेस को मैंने यहाँ पे कट कर लिया है गाइस, देख सकते हैं। उसके बाद आपको इन्हें इस तरीके से फोल्ड करना है जिस तरीके से वीडियो में दिखाया जा रहा है। सो यहाँ पे मैंने इस तरीके से इसे फोल्ड किया है एंड जो हमने न्यूज़पेपर पे मार्किंग करी है उसके ऊपर इसे रखना है एंड स्टिच कर लेना है। उसके बाद जो दूसरा वाला फैब्रिक था हमारा कंट्रास्ट में, उसकी पट्टी लेनी है आपको एंड इसी तरीके से फोल्ड करना है इसे भी एंड इसे भी इसी तरीके से स्टिच कर लेना है आपको। तो यहाँ पे मैंने सारे ट्रायंगल्स को लगा दिए हैं अपनी नेक पे। उसके बाद आपको यहाँ पे डोरी लेनी है, आप चाहे तो फैब्रिक की डोरी भी ले सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से इसे लगाना है। तो यहाँ पे मैंने इस नेक पे डोरी को लगा दिया है गाइस, देख सकते हैं। उसके बाद आपको अपनी शर्ट का नेक ले लेना है जो हमने बुकरम का बनाया था, उस नेक को लेना है एंड इसके ऊपर रखना है जो हमने डिज़ाइन बनाया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको इसके ऊपर रखना है एंड बिल्कुल किनारी पे इसके स्टिच करते चले जाना है। तो यहाँ पे मैंने अपनी नेक पे इसे स्टिच कर लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा। आप इसे बैक साइड पे टर्न कर दें एंड इसका जो न्यूज़पेपर है उसे आपको निकाल लेना है। तो यहाँ पे मैंने अपने न्यूज़पेपर को निकाल लिया है गाइस, देख सकते हैं। उसके बाद आपको सुई धागे की हेल्प से जो हमारी पट्टियाँ हैं इनके बीच में बिल्कुल इस तरीके से आपको स्टिच करना है एंड एक मोती ले लेना है, इसके बीच में बिल्कुल आपको मोती को लगाना है। बहुत ही ब्यूटीफुल सा ये डिज़ाइन लगा था, सीरियसली गाइस बहुत ही यूनिक एंड बहुत ही ब्यूटीफुल है, बना के ज़रूर देखिएगा आप। इसी तरीके से आपको सारी पट्टियों पे कर लेना है, बीच में से स्टिच कर लेना है एंड बिल्कुल बीच में इसके एक मोती को लगा देना है। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सारी को मोती को लगा दिया है। तो आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you for watching, bye bye, see next video, अल्लाह हाफिज़।